नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल दोस्तों। Bigg Boss सीजन 17 के नॉमिनेशन टास्क से जुड़ी सबसे बड़ी अपडेट जो है वो निकलकर सामने आ चुकी है। Bigg Boss season 17 का जो चौदहवें हफ्ता का जो नॉमिनेशन टास्क जो है वो पूरी तरह से खत्म हो चुका है और घर से बेघर होने के लिए कौन-कौन से कंटेस्टेंट जो हैं वो नॉमिनेट हुए हैं, ये बात आप सभी दर्शकों को हम बताएंगे दोस्तों आज के खास रिपोर्ट में। लेकिन इससे पहले अगर अभी तक आपने हमारे YouTube channel Quick TV News को सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तों, तो सबसे पहले Quick Tv News को आप सब्सक्राइब कर लें। बेल आइकन के घंटे को आपने नहीं दबाया है दोस्तों तो बेल आइकन के घंटे को आप जरूर दबा लें। नॉमिनेशन टास्क में जो है इस बार Bigg Boss के मेकर्स ने खेल दिया है दोस्तों सबसे बड़ा खेल। एक ऐसा खेल जो है यहां पर नॉमिनेशन टास्क के दौरान Bigg Boss के मेकर्स ने खेला है जो कि अभी पूरी तरह से जो है बाजी जिसकी वजह से पलट जाएगी। अब वो कैसे पलटेगी तो बताना चाहते हैं, नॉमिनेशन टास्क का जो सेटअप है वो गार्डन एरिया में लगा था और इसके बाद आपको ये भी बताना चाहते हैं कि बहुत ही अजीब तरीके का जो सेटअप जो है गार्डन एरिया में लगा था। और इसके साथ ही साथ एक और चीज बताना चाहते हैं कि जो सेटअप जो लगा है उसमें Bigg Boss के मेकर्स ने दखलंदाजी की है और दखलंदाजी कर कर एक बहुत बड़ी पनिशमेंट दी है। पहले आपको बताना चाहते हैं घर से बेघर होने के लिए कौन-कौन से कंटेस्टेंट जो है वो नॉमिनेट हुए हैं। तो पहले कंटेस्टेंट का नाम है मुनव्वर फारूकी। जी हाँ, Bigg Boss season 17 के अब तक जितनी भी वोटिंग पोल्स जो हैं वो आई हैं उन सब में मुनव्वर फारूकी कहीं ना कहीं टॉप पर थे और वो भी इस हफ्ते घर से बेघर होने के लिए नॉमिनेट हुए हैं। इसके बाद जो दूसरा नंबर आता है उनका है मुनव्वर फारूकी के अच्छे दोस्त हैं, इनका नाम है अभिषेक कुमार। अभिषेक कुमार भी जो है वो नॉमिनेट हुए हैं, इस हफ्ते घर से बेघर होने के लिए नॉमिनेट हुए हैं। मुनव्वर और अभिषेक के बीच में कांटे की टक्कर चल रही है। अब जो तीसरा नाम निकलकर सामने आ रहा है उनका नाम है अंकिता लोखंडे। अंकिता लोखंडे भी इस हफ्ते घर से बेघर होने के लिए जो है वो नॉमिनेटेड हैं, अंकिता लोखंडे भी। इसके अलावा यहां पर एक और नाम आ रहा है मनारा चोपड़ा का। मनारा चोपड़ा का नाम भी इस बार जो है वो सामने आ रहा है। इसके साथ ही साथ ईशा मालवीय का नाम भी जो है वो सामने आ रहा है। इस हफ्ते इस वीकेंड के वार के एपिसोड में ईशा और साथ ही साथ यहाँ पर समर्थ की जो है बहुत ज़्यादा जो है वो क्लास लगी है और ईशा जो है यहाँ पर नॉमिनेशन के चक्रव्यूह में जो है पूरी तरह से फंस चुकी हैं। आयशा खान का नाम भी सामने आ रहा है, आयशा खान का नाम भी सामने आ रहा है और इसके बाद जो नाम अगला सामने आ रहा है वो है विक्की जैन का। विक्की जैन भी इस हफ्ते घर से बेघर होने के लिए नॉमिनेटेड हैं और अरुण भी इस हफ्ते घर से बेघर होने के लिए नॉमिनेटेड है। यानी कि जितने भी कंटेस्टेंट हैं वो सारे के सारे कंटेस्टेंट जो हैं वो नॉमिनेटेड हैं। यानी कि चौदहवें हफ्ते में सारे के सारे आठों कंटेस्टेंट जो है इस हफ्ते घर से बेघर होने के लिए नॉमिनेटेड हैं। अब इसके बाद आपको बताना चाहते हैं दोस्तों, इनमें से जो आ, मतलब जो कमज़ोर है वो तो आप सभी दर्शकों को पता है, आयशा और अरुण दोनों में से ही किसी एक का जो है पत्ता कटेगा। इसके साथ ही साथ बताना चाहते हैं Bigg Boss के मेकर्स ने इस नॉमिनेशन टास्क के दौरान सारे के सारे घर वालों को बहुत बड़ा दंड दिया, सभी घर वालों को बहुत बड़ा दंड दिया और सारे के सारे कंटेस्टेंट्स को जो है यहाँ पर नॉमिनेट कर दिया, नॉमिनेशंस में सारे के सारे कंटेस्टेंट को डाल दिया। अब इसमें बताना चाहते हैं डबल इविक्शन होगा। डबल इविक्शन, एक इविक्शन ऐसा इविक्शन होगा जो कि आपने एक्सपेक्टेशन जो है उस इविक्शन की बिल्कुल भी नहीं की होगी और एक का तो नाम आपने आ, मतलब मतलब आपको अंदाज़ा लग ही गया होगा और उस कंटेस्टेंट का नाम है अरुण का। अरुण का एक नॉमिनेशन मतलब एक इविक्शन होगा और एक इविक्शन जो है यहाँ पर बहुत बड़ा शॉकिंग इविक्शन होने वाला है, जिसे शॉकिंग मिड वीक इविक्शन का नाम जो है वो दिया जाएगा। इतनी इंफॉर्मेशन जो है हमारे हाथ लगी। और इस नॉमिनेशन टास्क के दौरान जो है ईशा और अभिषेक के बीच में एक बार फिर गंदी फाइट हुई है, जहां अभिषेक कुमार एक बार फिर रोते हुए नजर आए हैं, क्योंकि अभिषेक कुमार पर एक बार फिर सारे के सारे कंटेस्टेंट्स जो हैं वो टूट पड़े, बुरी तरह से टूट पड़े। तो ये चीज़ें जो हैं आप सभी दर्शकों को अपकमिंग एपिसोड में देखने को मिलेगा। सो कितने ज़्यादा आप हैं एक्साइटेड दोस्तों, इसे लेकर कमेंट के ज़रिए आप हमें ये बात ज़रूर बताएं। तब तक के लिए बने रहे हमारे यूट्यूब चैनल के साथ। Quick Tv News की रिपोर्ट।